नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल alltechnicalsolution में। दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों, अगर आपके घर में टाटा स्काई का dish tv का कनेक्शन है और अगर उसके सिग्नल्स लॉस्ट हो जाते हो तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हम किस तरह से घर बैठे अपने टाटा स्काई के सिग्नल्स फाइंड करके उसे किस तरह से सेट कर सकते हैं। तो इसे सीखने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए, इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा कीमती टाइम वेस्ट किए बिना मैं सीधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए आपको एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। इस ऐप का नाम है सैट डायरेक्टर। ये दोस्तों ऐप आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा, लेकिन मैं इस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप कोई गलत ऐप ना डाउनलोड कर ले। तो दोस्तों, आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए और वहाँ पर जाके उस लिंक पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। तो दोस्तों, मेरे मोबाइल में पहले से ही इंस्टॉल है, इसलिए मैं इसे फिर से इंस्टॉल नहीं करूँगा। तो मैं सीधा इसे ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह से छह ऑप्शंस आने वाले। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको satellite finder, area calculator, level meter, inclinometer ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि हमें सैटेलाइट फाइंड करना है तो मुझे यहाँ पे सबसे पहले वाला जो सैटेलाइट फाइंडर का ऑप्शन है वहाँ पे मुझे क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सैटेलाइट फाइंडर पे क्लिक करके लेता हूँ। तो सैटेलाइट फाइंडर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पे आपको सबसे ऊपर लैटिट्यूड, लॉन्जिट्यूड ऐसा लिखा हुआ मिल रहा है, लेकिन उसके आगे आपको कोई भी वैल्यू यहाँ पे नहीं मिलने वाली है। उसके नीचे आपको NSS 6 ऐसा लिखा हुआ मिल रहा है और उसके नीचे आपको एक डिश का छोटा सा आइकॉन यहाँ पे दिखाई दे रहा है और सबसे लास्ट में आपको एक बड़ा वाला सर्कल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, ये सब चीज़ें क्या है और इन्हें किस तरह से यूज़ करना है ये मैं आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे अगर आपको अपने डिश के सिग्नल सेट करने हैं तो यहाँ पे आपको चार स्टेप्स फॉलो करने होंगे। तो आप इन स्टेप्स को ध्यान से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हो तो आपके सिग्नल्स यहाँ पे डेफिनेटली आ जाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे स्टेप नंबर वन है अपने मोबाइल की लोकेशन ऑन करना। तो दोस्तों, यहाँ पे आप सेटिंग में जाइए और यहाँ से अपने मोबाइल की लोकेशन ऑन कर लीजिए। और दोस्तों, जैसे ही मेरे मोबाइल की लोकेशन ऑन हो जाती है, आपको यहाँ पे नीचे वाले बड़े सर्कल में पूरा मैप आपके लोकेशन के साथ यहाँ पे दिखाई देगा। और दोस्तों, जो लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड जो वैल्यूज़ है वो यहाँ पे दोस्तों आपकी कैलकुलेट हो गई है। तो दोस्तों, अभी मेरे बहुत सारे भाइयों के दिमाग में ये सवाल आया होगा कि क्या लोकेशन ऑन करना ज़रूरी है। तो दोस्तों, यहाँ पे लोकेशन ऑन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि विदाउट लोकेशन ऑन किए आपके मोबाइल में जो कंपास सेंसर है वो आपकी लोकेशन यहाँ पे ट्रेस नहीं कर पाता है और विदाउट आपकी लोकेशन ट्रेस किए ये आपको सारे सैटेलाइट्स भी यहाँ पे नहीं दिखा सकता। तो दोस्तों, हमारा स्टेप नंबर टू है सैटेलाइट सेट करना। तो दोस्तों, लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड के नीचे आपको ABS2 ऐसा लिखा हुआ मिल रहा है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ABS2 लिखा हो या NSS 6 लिखा हो, आपको जो भी लिखा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको वहाँ पे क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे सैटेलाइट्स की लिस्ट यहाँ पे आने वाली है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको अपने डिश के हिसाब से सैटेलाइट सेट करना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों आपको हर डिश के लिए अलग सैटेलाइट यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा स्काई के बारे में। तो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि टाटा स्काई के लिए हमें यहाँ पे INSAT 4A नाम का सैटेलाइट यहाँ पे फाइंड करना पड़ेगा या इसे सर्च करना पड़ेगा, जिसकी सैटेलाइट वैल्यू होगी 83 डिग्री ईस्ट।
तो आप इसे यहाँ पे 83 डिग्री से भी यहाँ पे सर्च कर सकते हो या इसे INSAT 4A से भी यहाँ पे सर्च कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन अगर आप INSAT 4A से यहाँ पे इसे सर्च करोगे तो ये आपको ईजिली और बहुत ही जल्दी से मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सारे जो सैटेलाइट्स है वो यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज किए हुए। तो यहाँ पे हमें अल्फ़ाबेटिकली सिर्फ आई को फाइंड करना है, फिर उसके बाद हमें यहाँ पे INSAT 4A आसानी से मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे I section में चलते हैं और यहाँ पे मुझे INSAT 4A ये सैटेलाइट यहाँ पे मिल गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके आगे आपको ब्रैकेट में ईस्ट 83 डिग्री ये वैल्यू भी यहाँ पे मिल गई है, जो कि मैंने अभी अभी बताई थी। तो दोस्तों आप इस पर क्लिक करके इस सैटेलाइट को यहाँ पे सेट कर लीजिए। तो दोस्तों सैटेलाइट सेट करने के बाद हमारा स्टेप नंबर थ्री है डिश का इंक्लिनेशन सेट करना। तो दोस्तों INSAT 4A के नीचे आपको एक डिश का छोटा सा आइकॉन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे आपको 68 डिग्री ऐसा इंक्लिनेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये आपके डिश का इंक्लिनेशन है। तो आपको अपने डिश के पास जाना होगा और आपके डिश के निचले हिस्से में जो मेजरमेंट का ऑप्शन होता है वहाँ पे आपको 68 डिग्री इतना इंक्लिनेशन वहाँ पे सेट करना होगा। ये कैसे करना है ये मैं पूरा प्रैक्टिकल के साथ डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए हम अपने डिश के पास चलते हैं।
तो दोस्तों एंगल सेट करने के लिए हम अपने डिश के पास यहाँ पे आ गए। तो यहाँ पे मुझे जो एंगल मिला है वो है 59 डिग्री। मेरा डिश यहाँ पे 50 पे सेट है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे इसे 50 और 60 के बीच कहाँ पे भी सेट कर सकता हूँ। इसकी इतनी बड़ी दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट काम है वो है अपने डिश की डायरेक्शन यहाँ पे फाइंड करना। तो आप अगर इसे एग्जैक्टली 59 पे भी सेट करेंगे तो भी इसे कोई ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी।
तो दोस्तों डिश का इंक्लिनेशन सेट करने के बाद हमारा सबसे लास्ट और स्टेप नंबर फोर है डिश की डायरेक्शन सेट करना, जो कि हमारा सबसे इंपॉर्टेंट काम यहाँ पे होने वाला है। तो दोस्तों आपको जो नीचे बड़ा वाला सर्कल दिखाई दे रहा है वहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एक सैटेलाइट का साइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, आपको जो अपर हैंड साइड में एक एरो का आइकॉन दिखाई दे रहा है या एरो का साइन दिखाई दे रहा है, आपको क्या करना है, आपको इस एरो के साइन को इस सैटेलाइट के साइन के साथ मैच करना है। तो इसके लिए आपको एक ऊपर नोटिफिकेशन भी मिल रहा है, turn the antenna 94 degree to the right. तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपको अपने मोबाइल को पूरा हॉरिजॉन्टल रखना है ज़मीन के साथ, या आप अगर इसे ज़मीन पे भी पूरा रख सकते हो तो भी चलेगा। तो आपको इस तरह से इसे ज़मीन पे रखना होगा और इसे राइट में रोटेट करना होगा 93 डिग्री तक। और यहाँ पे जैसे ही ये एरो आपके सैटेलाइट के साइन के साथ मैच होता है, यहाँ पे आपको परफेक्ट ऐसा एक मैसेज आता है और एक वाइब्रेशन यहाँ पे महसूस होता है। और जैसे ही आपको यहाँ पे परफेक्ट ऐसा मैसेज आता है और वाइब्रेशन महसूस होता है, उस डायरेक्शन में आपको अपने मोबाइल को फिक्स रखना है, उस डायरेक्शन में आपको अपने डिश को सेट करना होगा। तो ये भी पूरा स्टेप मैं आपको अपने डिश के पास ले जाके पूरा डिटेल में बताऊंगा। वहाँ मैं आपको बताऊंगा कि आपको मोबाइल कैसे रखना है, अपने मोबाइल को किस तरह से रोटेट करना है। तो उसके लिए हम अपने डिश के पास अभी जाने वाले हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपने डिश के पास जाए, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि मेरे पास tata sky का कनेक्शन नहीं है, लेकिन मेरे पास dish tv का कनेक्शन है जो अभी वर्किंग कंडीशन में है। तो मैं आज आपको ये दिखाने वाला हूँ कि जो डायरेक्शन ये ऐप हमें दिखा रहा है वो हमारे डिश से मैच हो रही है नहीं। तो मैं अभी अपने dish tv के डिश के पास जाऊँगा और dish tv का सेटिंग यहाँ पे करके दिखाऊंगा। लेकिन आपको अपने मोबाइल पर tata sky का ही सेटिंग रखना है, यानी tata sky की वैल्यू INSAT 4A ही सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे रखनी है। मैं सिर्फ एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पे dish tv का सेटिंग करके दिखाऊंगा। तो चलिए हम अपने डिश के पास चलते हैं और देखते हैं कि हमें इसे किस तरह से सेट करना है।
तो ऊपर आपको ए बी एस टू जहाँ पे लिखा हुआ मिल रहा है वहाँ पे क्लिक करके आपको अपने dish tv के लिए NSS 6 नाम का सैटेलाइट यहाँ पे सेट करना है। और यहाँ पे हमें NSS 6 भी मिल गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो सैटेलाइट वैल्यू है 95 डिग्री ईस्ट, ये भी इसके आगे आपको लिखी हुई मिल रही है। तो आपको इसे सेट कर लेना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे जो ऊपर का सर्कल में जो एरो है उसको आपको ये जो सैटेलाइट का लोगो हमें अभी अभी मिला है उससे मैच करना होगा सैटेलाइट सेट करने के बाद। तो इसके लिए हमें अपने मोबाइल को धीरे-धीरे उस सैटेलाइट के लोगो की तरफ रोटेट करना है और उस लोगो से हमें इस एरो को मैच करना है। और जहाँ पे ये दोनों परफेक्टली मैच हो जाएंगे वहाँ पे आपको परफेक्ट ऐसा मैसेज देखने को मिलेगा और उसी डायरेक्शन में आपको अपने डिश को सेट करना है। तो इसे अपने डिश के पास ले जाके मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम अपने डिश के पास आ गए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो डायरेक्शन ये ऐप हमें दिखा रहा है वो डायरेक्शन हमारे डिश के साथ मैच हो रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे डिश और ये हमारी जो डायरेक्शन अभी-अभी इस ऐप से हमें जो मिली वो दोनों एक ही डायरेक्शन में है। तो,
तो दोस्तों आपने अभी भी देख लिया कि जो डायरेक्शन ये ऐप हमें दिखा रहा है वो हमारे डिश से एग्जैक्टली मैच हो रहा है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि ये ऐप हमें जो डायरेक्शन दिखा रहा है वो बिल्कुल सही है। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपके सिग्नल्स आते हैं या नहीं। तो आप अगर tata sky के अलावा कोई अलग डिश इस्तेमाल करते हो तो उन सारे डिश के सैटेलाइट्स वैल्यू मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए और आपके डिश के हिसाब से सैटेलाइट सेट करके उन्हें वहाँ पर सेट कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।